मुनावर फारुकी ने किया आईशा के सामने नहीं रहना चाहते हैं आईशा खान के साथ वेल सल्मान खान का शो बिग बॉस सीजन 17 इस वक्त काफी ज़्यादा लाइम लाइट में बना हुआ है जैसे जैसे ये शो आगे बढ़ता जा रहा है गेम और भी ज़्यादा इंटरस्टिंग होती होई नजरा रही है शो के मेकर्स भी लगतार प्रोमो वीडियो शेर कर रहे है शो को और भी ज़्यादा एकसाइटिंग बनाये रखने के लिए और फांस के दिल में एकसाइटमेंट बढ़ाये रखने के लिए वेल जो लेटेस्ट प्रोमो वीडियो इस वक्त सामने आया है वो इसमें मुनवर फारुकी और आईशा काउंटर एक दूसरे पर करते हुए नज़र आ रहे हैं और खूब कड़वे सवाल भी एक दूसरे से पूछ रहे हैं यहां प्रोमो वीडियो में आयशा मुनवर से पूछती हुए नज़र आती है कि मुनवर को नहीं लगता कि उनके बिएवियर में सइडनली बहुती ज्यादा चेंज आ चुका है इस पर मुनवर आयशा को जवाब देते हुए कहते हैं कि हाँ उन्हें नहीं लगता कि वो आयशा के लिए ठीक है और उन्हें यह भी नहीं लगता कि आयशा उनके लिए ठीक है यहाँ पर मुनवर यह चीज़ एकसेप्ट करते हुए नज़र आते हैं आईशा इस पर सवाल करती है कि सईदन एक दिन में ऐसे क्या हुआ कि आईशा के लिए मुनवर के मन में जितनी फीलिंग्स थी वो एकड़म से चेंज हो गई वेल मुनवर यहाँ पर आईशा के सामने कंफरेंट करते हैं कि उन्होंने अपने आपको बदला है और यह सारी चीजे करने में उन्हें काफी ज्यादा ही टाइम लगा है मुनवर साफ तोर पर कहते हुए नजर आते हैं कि उन्होंने अपनी फीलिंग्स पर कंट्रोल किया और वो नहीं चाते कि वो आईश है किस साथ किसी भी तरीकी के रिष्टे में बंद कर रहा है इसी बात को लेकर दोनों के बीच में पावी बेंकर जगडा भी होता हुआ नज